Hello everyone, welcome back on my YouTube channel. So students, जैसे कि आपको पता है bsc nursing का एग्ज़ाम बस आने ही वाला है, सिक्सटीन ऑफ अक्टूबर को है। तो कुछ स्टूडेंट्स पूछ रहे थे कि लास्ट डे जो होते हैं एग्ज़ाम के, उनमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। उनको फियर होता है, डर होता है किसी भी चीज़ का। तो आज हम उस पर डिस्कस कर लेते हैं students. RUHS BSc nursing entrance exam, आपको पता है उसमें बायोलॉजी, फिज़िक्स और केमिस्ट्री आएगी, जो कि क्लास ट्वेल्थ का है। तो बायोलॉजी में आपको क्या करना चाहिए, सबसे पहले आपको उन टॉपिक को रिवाइज़ करना चाहिए लास्ट के डेज़ में जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, जैसे कि जेनेटिक्स हो गया, उसके अंदर आपको कोई क्वेश्चन पूछ सकते हैं जो कि इम्पोर्टेंट है, जो कि डायरेक्ट लाइन से हो सकते हैं, जैसे जीन क्या होता है, क्योंकि जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है उसमें इजी क्वेश्चन आते हैं as compare to NEET exam, ठीक है। बायोटेक्नोलॉजी हो गया, जीन थेरेपी हो गया, इस टाइप के जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं उनको आपको रिवाइज़ करना है। और ऐसे नहीं है कि आपको उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगाना है, क्विक रिवीजन आपको करनी है, ठीक है स्टूडेंट्स। और इसी के साथ साथ जैसे ह्यूमन रिप्रोडक्शन है, उसके अंदर ऐसे आपसे प्रोसेस पूछ सकते हैं, जैसे कि सबसे पहले क्या होता है, जो अगर गैमीटोजेनेसिस हो रही है तो फिर फर्टिलाइजेशन हो रहा है, तो इस टाइप से क्वेश्चंस आते हैं। स्पर्मेटोगोनिया क्या होता है, स्पर्मेटोजेनेसिस, ऊजेनेसिस क्या होता है, या फिर कौन सा हार्मोन मेंस्ट्रुअल साइकिल के टाइम में उसका जो लेवल है वो इंक्रीज़ होता है, डिक्रीज़ होता है, कॉर्पस ल्यूटियम, इन सब पे क्वेश्चंस बनते हैं। और डेफिनेटली ये जो ह्यूमन रिप्रोडक्शन है बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और उसके बाद जैसे कि जो ह्यूमन रिप्रोडक्शन के ही नेक्स्ट जो टॉपिक है, जिसमें ऐसे बताते हैं कि कौन से कौन से बैरियर्स को यूज़ करके आप उसको रोक सकते हो, कॉन्ट्रासेप्टिव इंडिकेशंस उसमें आपको बताते हैं, तो वो भी अच्छी एक यूनिट है जो ह्यूमन रिप्रोडक्शन है। और उसके साथ साथ में रिप्रोडक्टिव हेल्थ भी इम्पोर्टेंट है। फिर जैसे कुछ माइक्रोब्स वाला चैप्टर है, उसमें कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि कौन सा जो बैक्टीरिया है वो जैसे कर्ड मेकिंग में हेल्प करता है, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया, तो ये वाले इंपॉर्टेंट होते हैं जो वन मार्क्स, जो वन वर्ड के क्वेश्चन होते हैं, इंपॉर्टेंट है और पेपर में ज़रूर आते हैं। फिर है डिजीज़, जैसे विडाल टेस्ट कौन से डिजीज़ के लिए किया जाता है, जैसे कि टाइफाइड है, या फिर उसका कौन सा बैक्टीरिया है जो उसको कोज करता है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो ये आप सब रिवाइज़ कर लेना last days में। और जो पी वाई क्यूज़ हैं इन चैप्टर से रिलेटेड और जितने भी लास्ट फाइव ईयर के जो पी वाई क्यूज़ हैं आपको वो लगाने हैं बायोलॉजी में। तो बायोलॉजी डन हो गई। इसमें आपको क्या क्या करना है, सबसे पहले बायोलॉजी में रिवीजन करना है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। ह्यूमन रिप्रोडक्शन में बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आता है पक्का आएगा।
दो भी आ सकते हैं, तीन भी आ सकते हैं, ठीक है। माइक्रोब्स वाला चैप्टर, डिजीज़ वाला चैप्टर पक्का आता है, विडाल टेस्ट आता है, इस टाइप में टेस्ट आते हैं, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको लगा लेने हैं, ठीक है। आफ्टर दैट केमिस्ट्री में क्या करना चाहिए, तो केमिस्ट्री में जैसे फिज़िकल अगर आपको केमिस्ट्री रिवाइज़ करनी है तो फार्मूला रिवीजन उसमें मस्ट है, क्योंकि इन टाइम में आप फार्मूला ही रिवाइज़ कर सकते हो, कैसे कि है ना कौन सी रिएक्शन कितने टाइम में होती है, तो उसका टी हाफ का फार्मूला, केमिकल काइनेटिक्स जो चैप्टर है वो भी इम्पोर्टेंट है, तो उसमें से भी क्वेश्चन आते हैं। तो उसमें आपको सिर्फ फार्मूला रिवीजन करना है और जो क्वेश्चंस आए हैं प्रीवियस ईयर में वो लगा लेने हैं। इनऑर्गेनिक में भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को ढूंढ लेना है, जैसे पी ब्लॉक एलिमेंट है, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है ऑर्गेन इनऑर्गेनिक के। जैसे उसके अंदर क्या होता है ना, इंटेक्स क्वेश्चन दिए होते हैं, जो जैसे एनसीईआरटी बुक है उसके बीच में आपको इंटेक्स क्वेश्चन मिलेंगे जो इम्पोर्टेंट होते हैं और वो हमेशा उसी में से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपको वो लगा लेने हैं। ऑर्गेनिक में हम अगर बात करें तो उसमें केमिकल वो जितनी भी सॉरी रिएक्शंस हैं उनको आपको नेम रिएक्शंस याद करनी है, जैसे गटरमैन कोच रिएक्शन, कोई भी रिएक्शन हो सकती है तो आपको वो जितनी भी नेम रिएक्शन है वो याद करनी है, वुर्ट्ज़ रिएक्शन और ये सब रिएक्शंस जो है वो याद कर लेनी है। और पी वाई क्यूज़ जो इम्पोर्टेंट है। और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में एक मस्ट है कि जो लास्ट में एक्सरसाइज दी होती है बैक साइड में, जो बुक के जैसे पाँच से छः चैप्टर होंगे उसमें, तो वो जो है वो इम्पोर्टेंट चैप्टर हैं, तो उसके बैक साइड में जो रिएक्शन जैसे एल्डिहाइड, कीटोन और ये सब है, हेलोजन्स, अल्कोहल, फिनोल, ईथर, उनकी जो बैक साइड में जो N C R T exercise होती है उसे कर लीजिए आप, ठीक है। एक एक दिन में आप एक एक टॉपिक को क्लियर कर सकते हैं अच्छे से, एक एक दिन में, मतलब फिज़िक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी। और लास्ट में अगर हम देखें ऑर्गेनिक में जैसे पॉलीमर है, बायोमोलिक्यूल है, इनसे तो पक्का क्वेश्चन आता है, तो उन्हें आप एकदम रट लीजिएगा, ओके। देन केमिस्ट्री आपकी हो गई है। फिज़िक्स में क्या करना है, फिज़िक्स में only and only formula revise करने हैं, क्योंकि उसमें फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन भी आते हैं, डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। जैसे कुछ भी आपसे पूछा जाएगा, C is equal to capacitor का formula, A epsilon naught by D, और ड्रिफ्ट वेलोसिटी का क्या होता है, इस टाइप में भी आ सकते हैं, या फिर यूनिट रिलेटेड के आ, जैसे बता देंगे कि इसकी जो स्पेसिफिक यूनिट है वो क्या होगी, तो आपको यूनिट्स का पता होना चाहिए और यूनिट्स निकालनी आपको आनी चाहिए। वो तो तभी आएगी जब आपको फार्मूला एकदम क्लियर होगा। तो फार्मूले रिवीजन करने मस्ट हैं फिज़िक्स में। उसमें जो एन सी आर टी जो बुक है उसको आपको रीड नहीं करना, लेकिन लास्ट में जो एन सी आर टी के एक समरी टाइप में कुछ पॉइंट्स लिखे होते हैं, जो कुछ पॉइंट्स होते हैं जो मेन उस पूरे चैप्टर के हैं, तो आपको वो पढ़ लेना है, क्योंकि वहाँ से इम्पोर्टेंट बन जाते हैं क्वेश्चन थ्योरी टाइप में भी, क्योंकि पूछे जाते हैं bsc nursing के जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है, तो आपको वहाँ से भी उसको देख लेना है। और इसमें भी लास्ट फाइव ईयर के जितने भी आपके क्वेश्चन पेपर हैं उनको अच्छे से सोल्व कर लेना है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये तो था रिगार्डिंग your जो भी है बायोलॉजी है, फिर केमिस्ट्री है, फिज़िक्स है। बट आपको एग्ज़ाम में करना कैसे है, परफॉर्म कैसे करना है, जैसे आपको पता है टोटल जो है वो आपका हंड्रेड मार्क्स का एग्ज़ाम होने वाला है ना, हंड्रेड मार्क्स का मतलब उसमें हंड्रेड क्वेश्चंस आएँगे, ठीक है। हंड्रेड क्वेश्चन में आपकी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो इसका बेनिफिट आपको उठाना है स्टूडेंट्स। इसका बेनिफिट क्या करना है कि आपको जो क्वेश्चन आते हैं वो तो आप अच्छे से कंप्लीट कर दोगे, लेकिन जो आपको नहीं आते हैं उसमें आपको ऐसे नहीं है कि हाँ आप तुक्का मार के उसमें आ गए, आप उसमें ऑप्शंस को एलिमिनेट करना सीखो, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग उसके अंदर नहीं है। नो नेगेटिव मार्किंग, ओके। इतना बड़ा नो लिखा है ताकि आपको याद रहे कि नेगेटिव मार्किंग तो उसमें है ही नहीं। हंड्रेड क्वेश्चन अटैम्प्ट करके आना है, कोई क्वेश्चन छोड़ के नहीं आना है आपको, ठीक है। और जो पेपर है उसमें आपको दो ही घंटे मिलेंगे, तो आपको उस टाइप से अपना टाइम जो है वो अकॉर्डिंग टू देखते रहना है। जैसे लास्ट टाइम भी जब मेरा एग्ज़ाम हुआ था तो मैं सेंटर पे थी, तो वहाँ पे क्या वॉच नहीं थी, तो आपको पता नहीं चलेगा कि क्या क्या टाइम हो चुका है और कितना टाइम बाकी है। तो अगर ऐसा कोई सेंटर है जिस पे वॉच नहीं है तो आपको टीचर से पूछते रहना है कि कितना टाइम हो गया, कितना नहीं हुआ, और फिर आपको ओ एम आर फिल करनी है। और ओ एम आर आपको वहाँ पे ब्लैक पेन देंगे तो उससे ही आपको वो फिल करनी होगी, जो सर्कल्स है वो फिल करने होंगे। तो आपको अकॉर्डिंग टू पेपर जो है वो एग्ज़ाम देना है कि कितने टाइम में होना चाहिए आपका कंप्लीट। आपका मेरे हिसाब से डेढ़ घंटे में एग्ज़ाम क्लियर हो जाना चाहिए, और उसके बाद जो क्वेश्चन आपको नहीं आए हैं आप उन पर ध्यान दें ताकि आपको वो क्वेश्चन क्या पता आप सही कर दें, ऑप्शन एलिमिनेट करना आपको अगर आता होगा तो आप वो भी कर सकेंगी, ठीक है। और अगर हम ड्रेस कोड की बात करते हैं, ड्रेस कोड तो एज सिंपल जो हमेशा होता है वही रखना है आपको, कोई वो नहीं करना है। सिंपल आपको लोअर टी शर्ट पहन के जाना है वहाँ पर, ठीक है। क्योंकि जो है ना इसमें चेकिंग होती है तो कभी कोई स्टूडेंट्स फंस जाते हैं बेफालतू में, उनको पता नहीं होता है, तो ऐसी कोई ड्रेस पहन के ही ना जाएं जिसमें आपको कोई दिक्कत या परेशानी हो। वहाँ पे सेंटर पे जाने के बाद आपको एक वाटर बॉटल लेके जानी है, ठीक है। वाटर बॉटल आपको वहाँ पे लेके जानी है। उसके बाद वो भी ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए, जिसके अंदर मतलब पानी दिखना चाहिए, ट्रांसपेरेंट, ठीक है।
और एक और बात है कि वहाँ पर आपको साथ में क्या क्या ले जाना है, अपना एडमिट कार्ड तो लेकर जाना ही है, ठीक है, एडमिट कार्ड लेके जाना है। उसके साथ में आपको क्या लेके जाना है, आपका जो भी आपकी फ़ोटोज़ हैं, ठीक है, जो आपने at a time form fill की थी वही फ़ोटो आपको साथ में लेके जानी है, ठीक है। तो ये साथ में आपके होने चाहिए जो भी आर्टिकल्स जो आपको चाहिए हैं वो। वैसे आपको कोई सामान तो लेके नहीं जाना, फ़ोन वगैरह तो आप अपने गार्जियंस या पेरेंट्स को देकर जाओगे, या फिर वहाँ पर इतना होता है कि अगर आप बैग लाए हो तो आपका रखने के लिए कुछ ना कुछ होता ही है सेंटर पे, तो वहाँ पर आपको ये सब करना है। शूज़ मत ही पहन के जाना, सिंपल एज फ्लैट्स या स्लीपर्स जो भी हैं उन्हें कैरी करना, जो कि अच्छा रहेगा, आपको भी ज़्यादा वो नहीं रहेगा बर्डन टाइप। और लास्ट जो बात है, लास्ट डेट जो डेज़ हैं, आपको प्रेशर तो बहुत हो रहा है, ठीक है, प्रेशर हो रहा है तो आप इतना प्रेशर ना लें, ठीक है स्टूडेंट्स, क्योंकि प्रेशर लेने से कुछ भी नहीं होने वाला है। और आपको मतलब अच्छे से हैंडल करनी है सिचुएशन को, और प्रेशर नहीं लेना है, कोई भी टेंशन नहीं लेनी है, ओके, प्रेशर बिल्कुल भी नहीं लेना स्टूडेंट्स को। और दूसरी बात है कि कई स्टूडेंट्स कह रहे थे उन्हें डर लग रहा है एग्ज़ाम का, तो बेटा जो डर होता है वो हमें एक नेचुरल ह्यूमन प्रोसेस है कि हाँ हमारा एग्ज़ाम है तो हमें थोड़ा डर तो होता है और थोड़ा डर होना भी चाहिए। बट जब डर ओवर थिंकिंग की वजह से ज़्यादा हो जाता है दैट इज़ नॉट गुड. अगर आपको ज़्यादा डर लगने लगा तो आपका एग्ज़ाम वहाँ पर क्या है, कंडीशन बिगड़ सकती है, तो आपका सिलेक्शन अगर हो भी रहा होगा तो एक दो क्वेश्चन की वजह से नहीं हो पाएगा। इसीलिए आप क्या करें, अपना जो डर है इतना भी मत डरो, क्योंकि ये that's a normal exam, not that even a hard exam, क्योंकि पेपर इजी आने वाला है, तो इसमें आपको घबराने की कोई भी चिंता नहीं है स्टूडेंट्स। तो दैट्स ऑल अबाउट देयर, जो आपको लेके जाना है, फियर वगैरह आपको नहीं लेना है, टेंशन बिल्कुल भी नहीं करनी है, अच्छे से जाना है। और जो वाटर बॉटल है ट्रांसपेरेंट लेके जानी है। ड्रेस कोड मैंने आपको बता दिया, नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, तो एग्ज़ाम में आपको सारे क्वेश्चन कंप्लीट करके आने हैं। दूसरा, बायोलॉजी में सबसे पहले अभी रिवीजन के टाइम आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़ लेने हैं, ठीक है। और केमिस्ट्री में जैसे मैंने आपको बताया उस टाइप से आप उसको तैयार कर लो, जो इम्पोर्टेंट है वो पढ़ो, और जो ऑर्गेनिक है उसके नेम रिएक्शंस और लास्ट की एक्सरसाइज कर लो। फिज़िक्स में फॉर्मूले, ठीक है, पॉइंट्स जो लास्ट में दिए एन सी में वो रिवाइज कर लो। That's all about your entrance exam, जो कि लास्ट फाइव डेज़ जो भी आपकी बची हैं उनमें आपको करनी है, ठीक है। और जो आपका सेंटर जहाँ पर भी आया होगा उस पर आप एक दो घंटे पहले ही पहुँच जाएँ, ताकि आपको आखिर में कोई दिक्कत परेशानी ना हो, क्योंकि वहाँ पे जाने के बाद कभी अगर स्टूडेंट्स लेट हो जाते हैं तो उनको एंट्री नहीं मिलती है। इसीलिए आप अपने टाइम से पहले ही वहाँ पर पहुँच जाएँ, ठीक है स्टूडेंट्स।
So that's all about today's video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो please like, subscribe and share, and all the very best to the RUHS BSc nursing entrance exam aspirants. आप सबको ऑल द वेरी बेस्ट, अच्छे से एग्ज़ाम देना बिल्कुल, और सिलेक्शन होगा आपका, होगा पक्का होगा। Okay, thank you.